हाँ तो भाई क्या हाल है आप सभी के? सभी अच्छे? चलो, तो जैसा कि आपको पता है कल जो हमारी बात चल रही थी वो photoperiodism के ऊपर चल रही थी, अर्थात दीप्ति कालिता के ऊपर। क्लियर? अच्छा, तो दीप्ति कालिता जो है, क्या होती है दीप्ति कालिता? देखो, या तो आप कह सकते हैं कि दिन की वह लंबाई जो पुष्पन को प्रेरित करने के लिए आवश्यक होती है, या आप कह सकते हैं कि प्रकाश की वह अवधि जो पुष्पन क्रिया करने के लिए आवश्यक होती है, उसे हम दीप्ति कालिता कहते हैं। क्लियर? कुछ भी आप दोनों परिभाषाओं में से कोई सी भी परिभाषा आप लिख सकते हैं। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट, उसके बाद हम नेक्स्ट बात करते हैं। अरे क्या हो गया इसमें, चल जा बेटे चल जा। हाँ, नेक्स्ट जो बात करते हैं वो करेंगे दीप्ति कालिता की क्रियाविधि। ठीक है, तो इस टॉपिक को आप जरा ध्यान से समझना कि दीप्ति कालिता की क्रियाविधि किस प्रकार प्लांटों में संपन्न होती है, है ना। अच्छा, दीप्ति कालिता का सीधा सा मतलब होता है कि पौधों में पुष्पन होना, उनमें फ्लावर का निकलना। ठीक है, उसे हम दीप्ति कालिता बोल के चलते हैं, है ना। अब ये जो दीप्ति कालिता की जो घटना है वो कैसे होती है वही हम समझने की कोशिश कर रहे हैं, है ना। तो आप ध्यान से समझना। देखिए, इसके दो सिद्धांत या हम कह सकते हैं परिकल्पना हैं। पहली है फ्लोरिजन और दूसरी है फाइटोक्रोम सिद्धांत। देखो भाई, ये टॉपिक क्या कह रहा है, दीप्ति कालिता की क्रियाविधि। ये कह रहा है कि जो दीप्ति कालिता की घटना होती है उसके दो परिकल्पना प्रस्तुत की गई इसकी क्रियाविधि को समझाने के लिए, है ना। पहली जो थी वो थी फ्लोरिजन और दूसरी थी फाइटोक्रोम, है ना। फ्लोरिजन और फाइटोक्रोम, ठीक है। तो हम सबसे पहले अपनी फ्लोरिजन परिकल्पना के बारे में बात करते हैं, है ना।
बहुत सिंपल है, बिल्कुल टिपिकल तो है ही नहीं है ना। देखो, इसे चौलिया खान परिकल्पना भी कहते हैं, इसे चौलिया खान परिकल्पना भी कहते हैं। इनके अनुसार पौधों में विशिष्ट दीप्ति काल के समय एक हार्मोन बनता है जिसे फ्लोरिजन कहते हैं। ये हार्मोन जिब्रेलिन व एंथेसिन्स या एंथेसिन आप बोल सकते हैं ना, एंथेसिन, एंथेसिन का मिश्रण है। चलो पहले मैं इसकी थ्योरी लिख दूं, फिर इसको एक साथ कर लेंगे ना। चलिए, फिर बार बार लिखना पड़ता है ना। देखिए नेक्स्ट पॉइंट, जिब्रेलिन एलडीपी पादपों में जबकि एंथेसिन एसडीपी पादपों में पुष्पन प्रेरित करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, यदि एलडीपी पौधे को अल्पकालिक प्रकाश में रखा जाए तो उसमें एंथेसिन ज़्यादा तथा जिब्रेलिन कम बनता है। यदि इस पौधे को एक साथ दीर्घकालिक प्रकाश दिया जाए तो जिब्रेलिन एक साथ अधिक बनता है, जिससे पुष्पन होता है। अच्छा, दिख जाएगा क्या आपको नीचे और लिखूं तो? हाँ, आराम से दिख जाएगा ना। चलिए नेक्स्ट पॉइंट, एसडीपी पौधे को दीर्घकालिक प्रकाश में रखा जाए तो जिब्रेलिन अधिक व एंथेसिन कम बनता है। अब इसे अंधेरे में रखें तो एंथेसिन के अचानक अधिक बनने से इस पौधे में पुष्पन होता है। चलिए भाई, तो ये जो हमारी परिकल्पना है वो है फ्लोरिजन परिकल्पना। तो एक बार आप ध्यान से समझिए, तो एक बार आप ध्यान से समझिए कि क्या होती है फ्लोरिजन परिकल्पना, ठीक है। चलो भाई सुनिए, ध्यान लगाना, अपने माइंड को कंसंट्रेट कीजिए। आपको पूरी जो ये दीप्ति कालिता की क्रियाविधि है बहुत ही सिंपल तरीके से लर्न हो जाएगी, ठीक है। हाँ देखो भाई, अच्छा दीप्ति कालिता का सीधा सा मतलब ये होता है कि हमें पौधों में पुष्पन कराना है, है ना। अब पौधों में कैसे पुष्पन होता है उसी को तो हम उसकी क्रियाविधि बोलेंगे। तो इस दीप्ति कालिता की क्रियाविधि को समझाने के लिए दो सिद्धांत या परिकल्पना प्रस्तुत की गई। पहली परिकल्पना थी फ्लोरिजन परिकल्पना, है ना, और दूसरी थी फाइटोक्रोम परिकल्पना, है ना भाई। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि फ्लोरिजन परिकल्पना क्या है। तो एक वैज्ञानिक थे चौलिया खान, चौलिया खान, इन्होंने इस परिकल्पना को प्रस्तुत किया, इसलिए इसको हम चौलिया खान परिकल्पना भी कहते हैं। अब इसमें क्या होता है चौलिया खान ने ये कहा कि जब पौधों में विशिष्ट दीप्ति काल के समय, मतलब जब उनको कोई दीप्ति काल दिया जाता है या उनको मिलता है, तो उस समय उनके अंदर एक हार्मोन बनता है और उस हार्मोन का नाम है फ्लोरिजन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या नाम है उस हार्मोन का? फ्लोरिजन। ठीक है, तो ये कई बार बहुत अच्छा क्वेश्चन के रूप में आ जाता है नीट में या उसमें कि पुष्पन की क्रिया को प्रेरित करने वाला हार्मोन कौन सा है, तो आपको फ्लोरिजन पे ही टिक करना है। ये एक ऐसा हार्मोन है जो प्लांटों में पुष्पन की क्रिया को प्रेरित करता है। ठीक है, हाँ। अब ये जो फ्लोरिजन है वो क्या है? फ्लोरिजन दो हार्मोनों का मिश्रण होता है, एक तो जिब्रेलिन और एक एंथेसिन। जिब्रेलिन और एंथेसिन दोनों हार्मोन या दो पदार्थ मिलकर इस फ्लोरिजन का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। ठीक है, तो यहाँ तक तो ये बेसिक पॉइंट है। अब हम देखते हैं हमारी क्रियाविधि को कि कैसे ये पुष्पन क्रिया करता है फ्लोरिजन। एक बात आप यहाँ पे समझो, हमारे पास मुख्य रूप से दो प्रकार के ही प्लांट होते हैं, एक तो एलडीपी और एक एसडीपी। अरे डीएनपी से तो हमें कोई मतलब ही नहीं है, दिवास उदासीन से, उनमें तो दीप्ति काल तक कोई फर्क ही नहीं है, तो हम क्यों पढ़ेंगे उसको, समझ रहे? तो हमें क्या देखना है, हमें ये देखना है कि जो एलडीपी प्लांट होते हैं, एसडीपी प्लांट होते हैं, उनमें किस प्रकार पुष्पन की क्रिया होती है। ठीक है, तो देखिए आइए समझिए, ध्यान से समझो। इसका एक ही कंसेप्ट है और वो कंसेप्ट है, मैं बताऊं क्या, कि जिब्रेलिन और एंथेसिन, इनमें बड़ा नाम कौन सा है? श्योर जिब्रेलिन से है कि नहीं जिब्रेलिन? तो आप इतना याद रखो, जो बड़ा वो बड़ों के लिए। भाई बड़े हमेशा बड़े आदमी के लिए ही काम आ करते हैं, छोटों के लिए तो छोटा ही काम आ सकता है, है ना? हाँ समझ रहे ना। तो देखिए जिब्रेलिन एक बड़ा नाम है, इंपॉर्टेंट नाम है, तो इतना याद रखो कि वह एलडीपी प्लांटों में पुष्पन की क्रिया करेगा। ये मैं आपको एक तरीका बता रहा हूं इसको याद करने का, ठीक है। जिब्रेलिन एक बड़ा नाम है तो वो बड़े प्लांटों में, अब बड़े प्लांट कौन से हो गए यहाँ पे, एलडीपी लॉन्ग, समझ में आ गई बात, है ना। एंथेसिन छोटा है तो बिन वो किन पौधों में पुष्पन कराएगा, एसडीपी। किसमें कराएगा, एसडीपी में कराएगा कि नहीं कराएगा? फिलहाल कंसेप्ट समझो, फिर इसको एक मिनट में पढ़ लेंगे हम, है ना। देखो जिब्रेलिन बड़ा शब्द है तो हम समझ जाएंगे कि ये एलडीपी प्लांटों में पुष्पन कराएगा। एंथेसिन छोटा शब्द है तो ये एसडीपी प्लांटों में पुष्पन कराएगा। ये लाइन क्लियर है आपको। दूसरी बात कि भाई यदि आप पौधे को, बात समझो, यदि आप पौधे को ज़्यादा प्रकाश में रखें, अच्छा ज़्यादा प्रकाश किन पौधों को चाहिए होता है? एलडीपी पौधों को चाहिए होता है ना ज़्यादा प्रकाश, और ज़्यादा प्रकाश में एलडीपी पौधे रखे जाते हैं तो उनमें कौन सा हार्मोन बनता है? जिब्रेलिन बनता है। नहीं आई बात समझ में? अरे भाई एक बात बताओ, एलडीपी प्लांटों को ज़्यादा प्रकाश की आवश्यकता है या एसडीपी प्लांटों को? एलडीपी को है ना, तो एलडीपी पौधों, तो इतना याद रखो कि यदि कोई पौधा प्रकाश में रखा हुआ है, ज़्यादा प्रकाश में, तो तो उसमें बनेगा जिब्रेलिन, और यदि वो अंधेरे में रखा हुआ है तो उसमें बनेगा एंथेसिन। ये दो लाइन क्लियर है? बताओ बनेगा कि नहीं बनेगा? यदि आप किसी पौधे को, चाहे वो कैसा भी पौधा हो, यदि आप उसे प्रकाश में रखेंगे तो उसमें श्योर जिब्रेलिन बनेगा, क्योंकि जिब्रेलिन एलडीपी प्लांटों के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। और एलडीपी प्लांटों से मतलब नहीं है, सीधा सब सीधी सी बात है, जिस पौधे को जितना प्रकाश मिलेगा उसमें जिब्रेलिन बनेगा। ठीक है, हाँ समझ में आ गई दो लाइन। अब इन दो लाइनों से ही हम अपनी इस बात को कर सकते हैं। आइए देखिए, अब पढ़ते चलो। ये तो लाइन क्लियर हो गई, यहां से देखते हैं। यदि एलडीपी पौधे को, पौधा कैसा है, लॉन्ग डे वाला, जिसको बहुत ज़्यादा प्रकाश चाहिए होता है, यदि एलडीपी पौधे को अल्पकालिक प्रकाश में रखा जाए, बात को समझो, आप जिस पौधे को बहुत ज़्यादा प्रकाश की आवश्यकता है ना, उसे आप पहले अंधेरे में रख रहे हैं। समझ में आ गई बात? अब एक बात मुझे बताओ अपने कंसेप्ट के आधार पर, यदि आप इस एलडीपी पौधे को अल्पकालिक प्रकाश में रख रहे हैं तो इसमें कौन सा हार्मोन अधिक बनेगा? श्योर एंथेसिन बनेगा। और जिब्रेलिन जो कि इनमें पुष्पन के लिए आवश्यक होता है वो कैसा बनेगा? कम बनेगा। बताओ इस लाइन को पढ़ के देखो, बनेगा कि नहीं बनेगा? बनेगा ना। बात समझ में आ गई? एंथेसिन और जिब्रेलिन, जिब्रेलिन प्रकाश में बनता है, एंथेसिन अंधेरे में बनता है। क्लियर? तो अब आपके पास एक एलडीपी पौधा है और एलडीपी में आपको पुष्पन कराना है, तो आपने पहले क्या किया, एलडीपी को अल्पकालिक प्रकाश दिया।
तो उसमें क्या होगा कि जिब्रेलिन है वो तो बनेगा कम और एंथेसिन बनेगा ज़्यादा। तो अभी इसमें पुष्पन तो होगा नहीं, क्योंकि एलडीपी प्लांट है तो उसमें पुष्पन के लिए तो जिब्रेलिन ज़्यादा ज़रूरी है। अब हमने क्या किया, उसको अचानक जो एलडीपी अल्पकालिक प्रकाश में रखा हुआ था उसको अचानक हमने प्रकाश में रखा, तो जैसे ही उसको प्रकाश मिला, प्रकाश के मिलने से जो जिब्रेलिन हार्मोन था उसकी मात्रा एक साथ बढ़ी, और एक साथ बढ़ने से ही उसमें ऐसी घटना हुई कि उस प्लांट में क्या निकल के आ गए, पुष्प निकल के आ गए। समझ में आ गई बात? तो जिब्रेलिन एक साथ कब बढ़ेगा, जब उसको प्रकाश मिलेगा, है ना। तो प्रकाश मिलने से वो एक साथ बढ़ा और उसने क्या करवा दिया, पुष्पन करवा दिया। तो ऐसे तो होता है भाई एलडीपी पादपों में। आपको मतलब अपोजिट करके यहाँ पे चलना है। जैसे एलडीपी प्लांटों में पुष्पन करना है तो पहले आप उसे अंधेरे में रखेंगे, एसडीपी प्लांटों को पुष्पन कराना है तो पहले उसे आप प्रकाश में रखेंगे। जस्ट अपोजिट है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। तो अब यहाँ से आप समझ जाएंगे। जैसे देखो मैं बताऊं आपको, जैसे हमने एसडीपी में कराना है, है ना, एसडीपी, तो मैं ही सोचूंगा यार एसडीपी में कराना है तो सर ने बोला था अपोजिट करके चलना है, तो आप एसडीपी को कैसे प्रकाश में रखेंगे, दीर्घकालिक प्रकाश में रख दिया, हो गया अपोजिट। अब आप सोचेंगे यार प्लांट हमारा दीर्घकालिक में रखा हुआ है तो उसमें हार्मोन कौन सा बनेगा, यार जिब्रेलिन बनेगा, क्योंकि जिब्रेलिन एलडीपी प्लांटों में या प्रकाश में अधिक बनता है, है ना। प्लांट एसडीपी है हमारे पास, लेकिन हमने उसको प्रकाश में रख रखा है, तो कौन सा हार्मोन बनेगा, जिब्रेलिन बनेगा, और कम कौन सा बनेगा, एंथेसिन। ये लाइन क्लियर हो जाएगी। फिर हम सोचेंगे कि यार अब इसमें पुष्पन क्रिया करानी है, तो हम क्या करेंगे, उस एसडीपी प्लांट को जो कि हमने प्रकाश में रख रखा था उसको जैसे ही अंधेरे में लेके आते हैं। अब हमारे दिमाग की बत्ती घूमेगी, यार अब इस प्लांट को हम अंधेरे में लाए तो यहाँ क्या होगा, जो एंथेसिन पहले इसमें कम था वो अचानक एक साथ बनेगा और इस प्लांट में क्या हो जाएगी, पुष्पन की क्रिया हो जाएगी। ठीक है, तो इस प्रकार चौलिया खान परिकल्पना के माध्यम से हमने फ्लोरिजन हार्मोन की मदद से अपने एसडीपी और एलडीपी प्लांटों में पुष्पन की क्रिया को समझा। ठीक है भाई, तो क्या दिक्कत है आपको इसमें बताइए।
हो जाएगी याद, है ना। नॉर्मल है यार, कोई दिक्कत वाली ज़्यादा बात नहीं है, है ना। फ्लोरिजन इतना याद रखो कि दो हार्मोन्स का बना होता है, जिब्रेलिन का और एंथेसिन का। जिब्रेलिन बड़ा नाम है तो प्रकाश में, या मैं कहूँ एलडीपी प्लांटों को पुष्पन के लिए प्रेरित करेगा, और एंथेसिन छोटा नाम है तो एसडीपी प्लांटों को पुष्पन के लिए प्रेरित करेगा, ठीक है। और अपोजिट करके हमें इनका प्रैक्टिकल करना था। जैसे एलडीपी प्लांट है तो पहले आप उसे अंधेरे में रखो फिर प्रकाश में लाओ, एसडीपी प्लांट है पहले उसे प्रकाश में रखो फिर अंधेरे में लाओ, ठीक है। बस इसी पे टिकाओ, टिकी हुई है परिकल्पना, है ना। चलिए हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट, तो सेकंड जो परिकल्पना है वो है फाइटोक्रोम। कौन सी है? फाइटोक्रोम, ठीक है। देखो भाई फाइटोक्रोम क्या है, तो यहां भी आप पहले मैं इसकी थ्योरी लिख दूं फिर उसके साथ एक साथ इसको समझेंगे ना। बोर्थविक देखो तथा हेंड्रिक्स ने इसे प्रस्तुत किया। इनके अनुसार पत्तियों में एक प्रकाशग्राही वर्णक होता है जिसे फाइटोक्रोम कहते हैं। इसके दो स्वरूप पीएफआर 730 व पीआर 660 हैं, जो परिवर्तनशील हैं। नेक्स्ट पॉइंट, दिन के समय पौधे में पीएफआर 730 ज़्यादा एकत्रित होता है, जो एसडीपी में पुष्पन को अवरुद्ध व एलडीपी में पुष्पन को प्रेरित करता है। नेक्स्ट, रात के समय पीएफआर 730 पीआर 660 में बदल जाता है, जो एलडीपी में पुष्पन को अवरुद्ध व एसडीपी में पुष्पन को प्रेरित करता है। ठीक है भाई, देखिए ये जो आपको थ्योरी दिखाई दे रही है फाइटोक्रोम सिद्धांत की, ये क्या सिद्धांत है, आखिर इस सिद्धांत के अनुसार किस प्रकार हमारे एलडीपी और एसडीपी में पुष्पन होता है वो हम समझने की कोशिश कर रहे हैं, है ना। तो देखिए, बोर्थविक और हेंड्रिक्स नाम के दो वैज्ञानिक थे, इन्होंने इस सिद्धांत को प्रस्तुत किया, ठीक है। और उन्होंने ये कहा कि जो पौधों की पत्तियां होती हैं उनमें एक प्रकाशग्राही वर्णक होता है और उस वर्णक का नाम होता है फाइटोक्रोम। मतलब एक ऐसा वर्णक जो प्रकाश की किरणों को ग्रहण करता हो, उसे हम क्या बोलते हैं, फाइटोक्रोम कहते हैं, है ना। अब नेक्स्ट उन्होंने क्या कहा कि इसके दो स्वरूप होते हैं, एक तो होता है पीएफआर 730। अब मैं आपको बता दूं कि फार रेडिएशन या रेड हम इसको बोल सकते हैं ना, फोटो फार रेड, फार का मतलब दूर और रेड का मतलब लाल किरण, है ना। तो एक सिंपल सी, सिंपल सी बात यहाँ पे ये हो जाती है कि बहुत ज़्यादा रेड किरणों को, मतलब जिनको हम अवरक्त किरण बोलते हैं, समझ रहे हैं? अच्छा, ये लैम्बडा का मान है भाई 730 660, ये वही वाली बात है जो हमने चैप्टर नंबर 10 में पढ़ी थी, प्रकाश वाले चैप्टर में, फोटोसिंथेसिस में, ठीक है। तो उन्होंने ये कहा कि जो फाइटोक्रोम में दो वर्ण, फाइटोक्रोम में दो स्वरूप होते हैं इसके, एक तो होता है पी एफ आर 730, मतलब ये एक ऐसा समूह है जो 730 एन एम वाली किरणों का बेस्ट एब्जॉर्ब करता है, और जिन किरणों का 730 एन एम मान होता है ना, वो अवरक्त किरण होती हैं, मतलब बहुत ही ज़्यादा लाल, ठीक है। और पी आर 660, आर केवल मतलब यहाँ रेड है, मतलब अवरक्त नहीं है, ठीक है। तो ये 660 एन एम की किरणों को बेस्ट एब्जॉर्ब करता है और ये मतलब हल्की रेड किरणों को एब्जॉर्ब करता है और ये गहरी रेड किरणों को एब्जॉर्ब करता है। भाई लैम्बडा का मान ज़्यादा है 730, ठीक है। हाँ, तो दो स्वरूप इसके समझ में आ गए जो परिवर्तनशील हैं। क्या हैं? परिवर्तनशील, मतलब ये आपस में बदल सकते हैं। P R P F R में बदल जाएगा और P F R P R में चेंज हो जाएगा, ठीक है। ये दोनों आपस में क्या हैं? परिवर्तनशील हैं। तो ये तो अभी इसकी कुछ बेसिक स्ट्रक्चरल बात थी। कैसे मैं आपको बताऊं, बोर्थविक और हेंड्रिक्स ने इसको प्रस्तुत किया, क्लियर। इन्होंने क्या कहा? इन्होंने ये कहा कि पौधों की पत्तियों में एक प्रकाशग्राही वर्णक होता है जिसे फाइटोक्रोम कहते हैं। ठीक है भाई, बिल्कुल सही है। अब इन्होंने आगे कहा कि ये जो फाइटोक्रोम है ना, इसके दो स्वरूप हैं। एक तो वह है जो 730 एन एम की किरणों को एब्जॉर्ब करेगा और एक वह है जो 660 या उससे नीचे की किरणों को एब्जॉर्ब करेगा, है ना। तो उनके दो स्वरूप हो गए, पी एफ आर 730 और पी आर 660, क्लियर। अब यहाँ पे आप मुझे बताइए कि यहाँ बड़ा कौन सा है? तो भाई श्योर पी एफ आर 730 बड़ा है, तो भैया बड़ा तो बड़े के लिए काम आता है, है ना। तो एक सिंपल सी बात हो गई कि जो पी एफ आर 730 है वो एल डी पी प्लांटों में पुष्पन करेगा, जबकि पी आर जो है वो एस डी पी प्लांटों में पुष्पन करेगा। बस यही है, इसमें और कुछ नहीं है। अब पढ़ के देखो, दिन के समय, अरे भाई आपको एल डी पी में मान लीजिए पुष्पन कराना है तो आप उस प्लांट को दिन में ही तो रखेंगे भाई, एल डी पी प्लांट है और हमने पता है कि यार बड़ा नाम पी एफ आर 730 है तो वही एल डी पी में पुष्पन करता है। तो देखो कितनी क्लियर सी बात है ये कि दिन के समय पौधे में दिन के समय पौधे में पी एफ आर सात सौ तीस ज़्यादा एकत्रित होता है, बताओ होगा कि नहीं होगा? भाई दिन के समय क्या है, अवरक्त किरणें होती हैं जिनको हम एब्जॉर्ब करते हैं, है ना, एब्जॉर्ब करते हैं, तो पी एफ आर ही तो बनेगा ज़्यादा। कब? दिन के समय। जितना भी पी आर था वो भी इसमें बदल जाएगा ना, एकत्रित होता है, जो क्या करेगा कि यदि पौधा एस डी पी का है तो, तो उसमें पुष्पन को रोकेगा, और यदि वो एल डी पी का है तो उसमें पुष्पन को प्रेरित करेगा। कब? दिन के समय। कौन? पी एफ आर सात सौ तीस, ठीक है। इसी प्रकार रात के समय, रात का समय है तो जो पी एफ आर सात सौ तीस है वो खुद किसमें बदल जाएगा? पी आर छह सौ साठ में बदल जाएगा, क्योंकि रात के समय जो है वो गहरी किरणें नहीं होती, रेड, हल्की रेड कलर किरण निकलती हैं, तो उनको जब हम एब्जॉर्ब करते हैं रात के समय तो हमारा फाइटोक्रोम का कौन सा स्वरूप बनेगा? पी आर छह सौ साठ। अब ये क्या करेगा? एल डी पी में पुष्पन को अवरुद्ध करेगा और एस डी पी में पुष्पन को प्रेरित करेगा। अरे कितनी सिंपल सी बात है भाई ये, है ना। दो स्वरूप है बस, पी एफ आर सात सौ तीस और पी, पी आर छह सौ साठ। बड़ा पी एफ आर है तो वो एल डी पी प्लांटों में, छोटा पी आर है तो वो एस डी पी प्लांटों में। बस यही इसका कंसेप्ट है, ठीक है। समझ में आई बात, नहीं आई कोई दिक्कत इसमें? आराम से कर लो आप, है ना, ठीक है। चलिए भाई, अब ये तो हमारी कंप्लीट हुई दीप्ति कालिता की क्रियाविधि। दोनों आपको समझ में आ गई कि किस प्रकार दोनों सिद्धांत से हमारे एलडीपी और एसडीपी प्लांटों में पुष्पन की क्रिया होती है, ठीक है। चलो, तो ये कंप्लीट है भाई दीप्ति कालिता। तो आपको दीप्ति कालिता की परिभाषा और उसमें इसकी जो दो परिकल्पना है ना, फ्लोरिजन, फ्लोरिजन और ये, ठीक है, इन दोनों को ही आपको याद रख लेना है, फाइटोक्रोम फ्लोरिजन दोनों है ना। चलिए अब नेक्स्ट जो घटना है वो है प्रसुप्ति, जिसको हम डोरमेंसी बोलते हैं, डोरमेंसी। चलिए प्रसुप्ति देखो क्या होता है भाई। एक अब हम, अब जो अगले टॉपिक हैं, बात समझना मेरी, अगले जो टॉपिक हैं उनमें थ्योरी खूब है, लेकिन हम केवल अपने काम की बात करेंगे, समझ रहे हैं, जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है ना उन्हीं को हम पढ़ेंगे, समझ रहे हैं ना। तो जो लाइन मैं आपको बोर्ड पे बताता हूँ आप उन्हीं पे ज़्यादा ध्यान देना, ठीक है। हाँ, प्रसुप्ति, तो देखिए कुछ पौधों के बीजों को अनुकूल परिस्थितियां मिलने पर भी वे अंकुरित नहीं होते, अर्थात ये बीज निष्क्रिय रहते हैं, तो इसे बीजों की प्रसुप्तावस्था तथा इस क्रिया को प्रसुप्ति कहते हैं। ठीक है, देखो भाई क्या है प्रसुप्ति, एक बार आप जरा ध्यान समझो कि किसी भी प्लांट के बीज हैं, कोई पौधा है और उस पौधों के बीजों को हमने पूरी अनुकूल परिस्थिति दी, मतलब जिन परिस्थितियों में वो अंकुरित हो सकता था वो सारी परिस्थितियाँ उस बीज को प्रोवाइड की गई, लेकिन फिर भी वो बीज अंकुरित नहीं हुआ। बात समझो कि बीज को अंकुरित होने के लिए जितनी भी कंडीशन चाहिए थी वह सारी कंडीशन उस बीज को प्रोवाइड की गई, लेकिन फिर भी वह अंकुरित नहीं हुआ। अर्थात कुछ समय के लिए वो कौन सी अवस्था में रहा, निष्क्रिय अवस्था में। तो इस अवस्था को हम उसकी प्रसुप्तावस्था और इस क्रिया को क्या बोलेंगे, प्रसुप्ति बोलेंगे। मतलब प्रसुप्तावस्था क्या है, वह अवस्था जब तक बीज निष्क्रिय रूप में है, अर्थात अंकुरित नहीं हो जाता, परिपक्व होने के बाद बीज पौधे में परिपक्व हुआ तो परिपक्व होने के बाद जब तक वो निष्क्रिय अवस्था में रहे, अर्थात वो अंकुरित नहीं हो पाए, तो वह उसकी प्रसुप्ति, प्रसुप्ति अवस्था कहलाती है। ठीक है, हाँ, तो ये थी भाई प्रसुप्ति की डेफिनेशन। एक परिभाषा आप जरूर इसकी याद रखो कि बीजों को अनुकूल परिस्थितियां मिलने पर भी अंकुरित नहीं होना, अर्थात उनका निष्क्रिय रूप में रहना, उनकी प्रसुप्तावस्था और इस क्रिया को क्या कहते हैं, प्रसुप्ति कहते हैं। ठीक है, प्रकार, अब प्रकार प्रकार कुछ नहीं है, मैं इसके डायरेक्ट बता दूं। प्राथमिक प्रसुप्ति, ये दो घटना हो रहे हैं, प्राथमिक प्रसुप्ति और द्वितीयक प्रसुप्ति क्या है, ये दो परिभाषा हो रहे हैं। तो देखिए प्राथमिक प्रसुप्ति, जब बीज को परिपक्व के बाद अनुकूल परिस्थितियां उपलब्ध होने पर भी आंतरिक व संरचनात्मक क्रियात्मक कारणों से अंकुरित नहीं हो पाए, उसे प्राथमिक प्रसुप्ति कहते हैं। नेक्स्ट है द्वितीयक प्रसुप्ति। पौधों के बीजों को परिपक्व होने के बाद संग्रह काल में परिवर्तन होने से अंकुरित नहीं होना। अच्छा, परिवर्तन होने के कारण अंकुरित नहीं होना द्वितीयक प्रसुप्ति कहलाती है। देखो, यदि आपको प्राथमिक प्रसुप्ति और द्वितीयक प्रसुप्ति समझनी है तो इसका एक छोटा सा कंसेप्ट है, और वो क्या कंसेप्ट है, देखो आप एक बार ध्यान समझो। हमारे पास एक बीज है, है ना, दो बीज हैं हमारे पास, दो प्लांटों के। तो यदि हमने क्या किया, एक बीज को परिपक्व होने के बाद अनुकूल परिस्थितियाँ दी, बात मेरी ध्यान समझो, अनुकूल परिस्थितियाँ दी और अनुकूल परिस्थितियाँ देने के बाद भी वह अंकुरित नहीं हो पाया। अब वो क्यों अंकुरित नहीं हो पाया? क्योंकि उसके आंतरिक जो, उसके इंटरनल जो स्ट्रक्चरल और फंक्शनल जो कोई कार्य था या कोई घटना थी या कोई कमी थी जो कि आंतरिक रूप से थी, उस कमी के कारण उस बीज ने अंकुरण नहीं शो किया। नहीं आई बात समझ में? एक सिंपल समझो, आपके पास दो प्लांटों के बीज हैं, है ना। एक बीज को आपने क्या किया, परिपक्व होने के बाद, परिपक्व होने के बाद उसको सारी अनुकूल परिस्थितियाँ दी, लेकिन फिर भी वो अंकुरित नहीं हुआ। अब वो क्यों नहीं हो पाया? क्योंकि उसके आंतरिक संरचनात्मक और क्रियात्मक जो कार्य थे उनमें कोई कमी होगी तब नहीं हो पाया। तो यदि कोई बीज संरचनात्मक और क्रियात्मक कारणों से अंकुरित नहीं हो पाए तो हम उसे बोलते हैं प्राथमिक प्रसुप्ति। अब दूसरे बीज को हमने क्या किया कि यदि हम उसको अनुकूल परिस्थिति उपलब्ध करा दें तो तो वो अंकुरित हो जाता था, लेकिन हम उसको परिपक्व होने के बाद, परिपक्व हुआ और उसको अनुकूल परिस्थिति हमने नहीं दी तो वो अंकुरित नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि हमने उसका कर दिया है संग्रहण। अरे भाई, जब हम अनाज वगैरह है, है ना, गेहूं वगैरह जो भी है, सरसों जो भी है ना, सरसों है, एक बात मेरी समझो, मैं आपको एक सरसों का एग्जाम्पल देता हूँ द्वितीयक प्रसुप्ति के लिए। सरसों का बीज है, सरसों के बीज को जैसे ही हम फसल काट के लाते हैं, यदि आप उसको वहीं ज़मीन में बो देंगे तो वो हंड्रेड वन परसेंट अंकुरित होगा, ठीक है। लेकिन यदि आप उसको अपनी बोरियों में भर के घर पे ले आते हैं तो अंकुरित होते हैं क्या? नहीं आई बात समझ में? नहीं आई? दोबारा समझो, प्राथमिक प्रसुप्ति और द्वितीयक प्रसुप्ति, है ना। देखो, हाँ मैं आपको बताऊं, गेहूं है ना, गेहूं, तो गेहूं का पौधा है, गेहूं का बीज और सरसों का बीज, दो का हमने एग्जाम्पल लिया। तो गेहूं का बीज जैसे ही गिरता है जमीन में परिपक्व होने के बाद, तो बताइए उसको अनुकूल परिस्थितियां मिली कि नहीं मिली जमीन में, लेकिन फिर भी वो अंकुरित नहीं हुआ, तो हम इसे तो बोलते हैं प्राथमिक प्रसुप्ति, है ना। दूसरी ओर सरसों का बीज देखते हैं। सरसों का बीज परिपक्व होने के बाद यदि उसको अनुकूल परिस्थितियां मिल जाएं, मतलब वो ज़मीन में गिर जाए हमारे खेत में ही और बरसात हो जाए, अरे वही तो अनुकूल परिस्थितियां उसके लिए, तो वो अंकुरित हो जाता है। यह घटना आपने सभी ने खेतों में देखी भी होगी। लेकिन यदि हम उस बीज को संग्रह कर दें, संग्रहण कर दें, तो वो अंकुरित नहीं हो पाता। आप देख सकते हैं कि हमारे घरों में दो तीन साल तक सरसों रखी हुई रहती है, लेकिन क्या उसके बीज अंकुरित होते हैं क्या? नहीं। तो उनमें संग्रहण के कारण जो परिवर्तन होते हैं, उन परिवर्तनों की वजह से उनका अंकुरण नहीं हो पाना क्या कहलाता है? द्वितीयक प्रसुप्ति कहलाता है। क्लियर? प्राथमिक प्रसुप्ति और द्वितीयक प्रसुप्ति है ना, कि एक बीज को आप अनुकूल परिस्थितियां दे रहे हैं फिर भी अंकुरित नहीं हो रहा है, तो तो भैया प्राथमिक प्रसुप्ति है। और यदि किसी बीज को आप अनुकूल परिस्थिति नहीं दे रहे और उसको संग्रहण करके रखते हैं जिससे उनका अंकुरण आप रोक रहे हैं, तो उसे हम द्वितीयक प्रसुप्ति कहते हैं। ठीक है, तो ये थी प्रसुप्ति और इसके दो प्रकार है ना। अब इसकी बात आती है इसके कारण कि आखिर प्रसुप्ति क्यों होती है।
या प्रसुप्ति को प्रभावित करने वाले कारक, सीधा सा हम बोल सकते हैं ना, तो कारक प्रभावित करने वाले कारक है ना। तो पहला जो इसका कारक है जनरली हम पढ़ेंगे वो है कठोर बीजावरण, ठीक है। अब एक बात मुझे बताइए कि यदि किसी पौधे का बीजावरण बहुत कठोर हो, है ना, तो बीजावरण ज़्यादा जब उनका कठोर होता है तो वो आसानी से जल, कम जल और उनको अवशोषित नहीं कर पाता और वो अंकुरित नहीं होता, ठीक है। तो एक पहला प्रभावित करने वाला कारक तो हो गया कठोर बीजावरण। भाई एक सिंपल सी बात है, आप भी जानते हैं कि यदि किसी बीज का बाहर का आवरण ही बहुत कठोर होगा तो उस, उसको अंकुरित होने के लिए बहुत ज़्यादा समय लगता है, ठीक है। तो एक तो वो कारण है। दूसरा है भ्रूण की अपरिपक्वता। ध्यान से समझो, कोई भी बीज प्लांट पे तो पूरा परिपक्व हो गया, बीज तो परिपक्व है, लेकिन इसके अंदर जो भ्रूण है ना वो अभी अपरिपक्व है। तो आप मेरी बात को समझो, कोई भी बीज बन गया, वो बीज तो हो गया परिपक्व, लेकिन उसके अंदर जो भ्रूण था ना वो अभी रह गया है अपरिपक्व। तो आप बताइए, आप इसको यदि अनुकूल परिस्थितियां देंगे तो क्या ये अंकुरित हो जाएगा? क्या नहीं हो जा, होगा, है ना, क्योंकि इसके जो आंतरिक संरचनात्मक कारणों की वजह से ये अंकुरित नहीं हो पाएगा। अब इसका क्या आंतरिक कारण है कि इसमें भ्रूण अपरिपक्व है। तो जब तक ये भ्रूण परिपक्व होगा तब तक का जो इसका काल है वो प्रसुप्ति काल रहेगा। जैसे ये परिपक्व हो जाएगा ये अंकुरित हो जाएगा। समझ में आ गई बात? तो भ्रूण की अपरिपक्वता भी इसका क्या है, प्रभावित करने वाला कारक है। समझ में आ गई? तीसरा है उत्तर पक्वन काल। उत्तर पक्वन काल। अब ये जो उत्तर पक्वन काल है ये आपसे एक नंबर में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं क्या होता है कि कोई भी बीज है परिपक्व हो गया, ठीक है, लेकिन जब तक वो कुछ आराम नहीं कर लेता, कुछ समय के लिए वो विश्राम नहीं कर लेता, तब तक वो अंकुरित नहीं हो पाता, ठीक है। तो पौधा, सॉरी, बीज अपने अंदर अंकुरित होने के लिए जो परिवर्तन करता है विश्राम काल में, तो उस विश्राम काल को हम उसका उत्तर पक्वन काल कहते हैं। आप पीडीएफ में पढ़ लेना, आपको सारी चीज़ समझ में आ जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। उत्तर पक्वन काल का सीधा सा मतलब मैं आपको बता दूं कि बीज जो विश्राम काल लेता है अपने अंदर परिवर्तन करने के लिए, जिससे वो अंकुरित हो जाए, तो उस विश्राम काल को ही हम क्या बोलेंगे, उत्तर पक्वन काल बोलेंगे, ठीक है। समझ में आ गई बात? तो ये तीन कारण आप मुख्य रूप से आप पढ़ना किसमें, प्रभावित करने वाले कारकों में, कठोर बीजावरण, भ्रूण की अपरिपक्वता और उत्तर पक्वन काल। समझ रहे हैं? हाँ, क्योंकि मैं आपको मोस्ट मोस्ट बात बता रहा हूँ जो आपको पढ़नी है। एक यहाँ पे एक और लिख लेना आप, प्रकाश, है ना, जो चौथा कारक है, तो उसमें क्या है, एक परिभाषा है, फोटोब्लास्टिक बीज। फोटोब्लास्टिक बीज तो क्या है भाई, फोटोब्लास्टिक बीज ऐसे बीज जिन्हें अंकुरित होने के लिए प्रकाश या मैं कहूँ शीत प्रकाश से उपचारित किया जाता है, उन्हें हम क्या कहते हैं, फोटोब्लास्टिक बीज कहते हैं। इनके लिए जो टेम्परेचर है वो जीरो से पाँच डिग्री सेल्सियस का चाहिए होता है, मतलब सर्दियों के समय, मतलब कुछ। और इसका जो एग्जाम्पल है वो है तंबाकू। तो इसमें फोटोब्लास्टिक बीज की परिभाषा आप जरूर देख लेना, उसमें लिखा हुआ है कि कुछ बीजों को अंकुरित कराने के लिए पहले उन्हें शीत उपचारित करना आवश्यक होता है, मतलब कम प्रकाश देने की उनको आवश्यकता होती है। तो जो पौधे जिनमें शीत उपचार देकर हम उन्हें अंकुरित करवाते हैं तो हम उस बीजों को फोटोब्लास्टिक बीज कहते हैं। तो ये आप चार कारक देख लेना, बहुत ही सिंपल है, कोई यहाँ ज़्यादा समझने वाली बात नहीं है। आप इनकी थ्योरी पढ़ेंगे आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी, ठीक है। अब है भंग करने की विधियाँ। तो इस भंग करने की विधि में कि आखिर हम प्रसुप्ति को कैसे भंग कर सकते हैं, प्रसुप्ति को कैसे भंग कर सकते हैं, तो उनमें एक दो मैं आपको बता दूं। एक विधि है खुरचना। क्या है? खुरचना। खुरचना में हम क्या करते हैं भाई कि जिन बीजों का आवरण कठोर होता है, यदि हम उन कठोर आवरण को हटा दें, खुरच दें या सल्फ्यूरिक अम्ल से गर्म कर दें, तो उनका जो आवरण है वो कमज़ोर हो जाता है, जिससे वो शीघ्र ही अंकुरित हो जाते हैं, अर्थात उनकी जो प्रसुप्ति है वो भंग हो जाती है, ठीक है। तो आप मोस्टली खुरचना या एक, एक दो एग्जाम्पल और पढ़ के देख लेना।
प्रसुप्ति भंग करने की विधि में, है ना, और कोई ज़्यादा खास इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे नहीं है प्रसुप्ति वाले टॉपिक में, है ना। तो ये छोटी सी बात थी प्रसुप्ति के बारे में। अब एक घटना है, जनरली अब हम छोटे छोटे रूप में इनको पढ़ रहे हैं, वसंतीकरण, वर्नेलाइजेशन। अब बस आपसे केवल ये परिभाषा ही पूछी जाएगी कि बसंतीकरण क्या है, वर्नेलाइजेशन क्या है, है ना। तो देखो, पौधों में शीत उपचार द्वारा पुष्पन की क्रिया को प्रेरित करना बसंतीकरण कहलाता है। बस आपको ये डेफिनेशन ही याद करनी है बसंतीकरण की, कि भाई बसंतीकरण क्या है। तो आप कहेंगे कि यदि हम पौधों को शीत उपचार द्वारा पौधों में शीत उपचार करके यदि उन्हें हम पुष्पन की क्रिया के लिए प्रेरित करें तो हम इस घटना को क्या बोलते हैं, वसंतीकरण बोलते हैं। ठीक है, तो इस बसंतीकरण में क्या होता है, मैं आपको एक बात बता दूं कि एक पदार्थ होता है वर्नेलिन। क्या होता है? वर्नेलिन। ये जो वर्नेलिन, आ, मतलब देखो कोई भी पौधा है, मान लीजिए ये पौधा है और इस पौधे को हमने दिया शीत उपचार, तो इसमें एक पदार्थ बनेगा जिसको बोलेंगे वर्नेलिन। ठीक है, ये वर्नेलिन क्या करता है, फ्लोरिजन को बनाता है, और आप जानते ही हैं फ्लोरिजन को तो ये पुष्पन की क्रिया करता है, है ना। समझ रहे हैं आप मेरी बात को? बसंतीकरण, वसंतीकरण का मतलब होता है यदि आप किसी पौधे को शीत उपचार करके, पौधों को शीत उपचार द्वारा उसमें पुष्पन की क्रिया कर रहे हैं तो हम उसे बसंतीकरण कहते हैं। और बसंतीकरण की जो घटना है वो एक हार्मोन से कंट्रोल होती है, वर्नेलिन से, है ना। ये जो वर्नेलिन है वो फ्लोरिजन का अग्रगामी है या पूर्वगामी है, हाँ पूर्वगामी है, मतलब इससे थोड़ा पहले बनता है प्लांट में। ठीक है, एक और है विवसंतीकरण यहाँ पर। तो विवसंतीकरण में क्या है, यदि हम किसी पौधे को जिसको हमने शीत उपचार दिया है, यदि उसे हम तेज प्रकाश दे देते हैं तो उसके जो बसंतीकरण की क्रिया है वो नष्ट हो जाती है, तो इसे हम डीवर्निलाइजेशन या विबसंतीकरण कहते हैं। ये भी आप परिभाषा वहाँ पढ़ लेंगे, कोई दिक्कत वाली यहाँ पर बात नहीं है। ठीक है, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो है ना बहुत सिंपल है। समझ रहे हैं आप मेरी बात को?
ठीक है, चलिए तो ये हो गया बसंतीकरण, बी बसंतीकरण इसमें। नेक्स्ट है जीर्णता। तो जीर्णता क्या होती है भाई? किसी जीव की परिपक्व अवस्था से लेकर मृत्यु तक का समय जीर्णता कहलाती है, है ना। ये डेफिनेशन है जीर्णता की कि किसी भी जीव की परिपक्व अवस्था से लेकर उसकी मृत्यु तक का जो समय है उसे हम क्या बोलेंगे? जीर्णता बोलेंगे, है ना। ये चार प्रकार की हो सकती है। पहली है संपूर्ण पादप, दूसरी है शीर्ष, तीसरी है पर्णपाती और फोर है क्रमिक। देखो बहुत सिंपल है। जीर्णता मतलब उसका नष्ट होना, जीर्णता का मतलब है नष्ट होना। तो कुछ प्लांट तो ऐसे होते हैं जो एक साथ पूरे की पूरे नष्ट हो जाते हैं, तो उसे तो हम बोलते हैं संपूर्ण पादप जीर्णता। कुछ कंडीशन ऐसी होती है कि प्लांट का शीर्ष ही नष्ट होता है, तो उसे बोलते हैं शीर्ष जीर्णता। कुछ ऐसे होते हैं जिनमें पौधों की जो पत्तियां हैं वो ही गिरती हैं, जैसे पतझड़ ऋतु में, तो उसे बोलते हैं पर्णपाती जीर्णता। और एक ऐसी जीर्णता होती है वो धीरे-धीरे पूरे प्लांट में हो जाती है, जैसे पहले पुष्पों का झड़ना, फिर पत्तियों का झड़ना, फिर शाखाओं का गिरना, फिर पूरे पौधे का नष्ट होना। तो ये होती है क्रमिक जीर्णता। तो ये भी बहुत सिंपल है जीर्णता ना। आप परिभाषा पढ़ो, इसके चार प्रकार हैं, आपको देखते ही समझ में आ जाएंगे, पढ़ेंगे तब। और लास्ट है विलगन। क्या है? विलगन। तो विलगन क्या है? पौधे की पत्तियों, फलों, पुष्पों आदि का मातृ पादप से अलग होना विलगन कहलाता है। ठीक है भाई, तो ये डेफिनेशन होती है विलगन की, जो कि बहुत ही सिंपल है, आप देख सकते हैं।
कि कोई भी पौधा है, यदि उस पौधे से उसकी पत्तियां, पुष्प, फल आदि गिर रहे हैं या मातृ पादप से अलग हो रहे हैं तो हम उस घटना को क्या बोलते हैं? विलगन बोलते हैं। ठीक है, तो ये लास्ट में जो आपके मैं बता दूं, बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से वैसे कम महत्वपूर्ण पार्ट हैं, आ, मतलब टॉपिक हैं जो हमने हार्मोन्स के बाद किए थे, है ना। लेकिन यहाँ पे जो कुछ डेफिनेशंस हैं वो एक एक नंबर में आपसे पूछी जा सकती हैं। तो मैंने जो आपको कराया है इसी को आप ढंग से याद करना, यहीं से आपको क्वेश्चन बन सकता है, अन्यथा अपने हार्मोनों से ही बनेगा। ठीक है, तो इसी के साथ आज हमारा ये तेरहवां चैप्टर जो है और जो हमारी तीसरी यूनिट है बॉटनी की, वो बिल्कुल समाप्त है। ठीक है, तो तेरह पार्ट में आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर मैं मोस्टली हार्मोनों पर ज़्यादा ध्यान देना, उनके क्या-क्या फिजियोलॉजिकल इफेक्ट होते हैं। ठीक है, और बाद में जो हमने छोटी-छोटी परिभाषाएं की हैं, जैसे जीर्णता है, विलगन है, प्रसुप्ति है, ठीक है, तो ये भी आप परिभाषा के रूप में इनको याद रखना। ठीक है, तो कल से हम अपने चैप्टर पंद्रह को स्टार्ट करेंगे। ठीक है, बायोटेक्नोलॉजी का सबसे इम्पोर्टेंट चैप्टर है, तीन पार्ट हैं बायोटेक्नोलॉजी में, चौदह, पंद्रह, सोलह। तो उनमें चौदह को भी हम क्लास में देखेंगे क्योंकि अब स्कूल खुलने वाले हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो पंद्रह पार्ट का स्टार्ट करते हैं कल से, ठीक है।